देखिए फ्रेंड्स, इस कैप को बनाने के लिए हमने यहाँ पे do rang ऊन लिया है, थ्री प्लाई दोनों ऊन है। और इस कैप को बनाने के लिए हमें सिर्फ पचास से पचपन ग्राम ऊन की ज़रूरत पड़ेगी। तो हम यहाँ पे दोनों कलर मिला के बनाएंगे, ग्रे कलर की पट्टी बनाएंगे और ऑरेंज कलर से ऊपर का बनाएंगे। इस कैप को फ्रेंड्स मैं एक से दो साल के बेबी के लिए बना रही हूँ। आप लोग को और छोटा या बड़ा बनाना है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये ऊन मैंने मंगाया है दिल्ली से, अगर आप लोग भी मंगाना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। फिर आप वहाँ से चाहें बटन या कुछ भी ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने यहाँ पे तेरह फंदे डाले हुए हैं। देखिए तेरह फंदे डाल के दोनों साइड से हमने उल्टा उल्टा ये दस लाइन कंप्लीट की हुई है। देखिए तेरह फंदे डाल के दस लाइन हमने यहाँ पे दोनों साइड से उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट किया हुआ है। जैसे इसमें आप लोग को लाइन दिख रही होगी फ्रेंड्स, तो ऐसे ही हमने यहाँ पे दोनों साइड से काउंट करते हुए बुनाते हुए यहाँ पे दस लाइन कंप्लीट किया हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये दस लाइन कंप्लीट कर लिया है। अब हमने साइड से एक एक फंदे बढ़ाने हैं, ठीक है, सिर्फ एक साइड, आगे की साइड से, दोनों साइड से नहीं, सिर्फ एक साइड से। यहाँ पे हमने नौ फंदे बढ़ाने हैं नौ सिलाई में। टोटल जब हमारे चौबीस फंदे हो जाएंगे तब हमने बढ़ाना बंद करना है फ्रेंड्स। तो चलिए हम दिखाते हैं कि फंदे हमने बढ़ाने कैसे हैं। सर्कुलर नीडल हमने यूज़ किया, आप नॉर्मल भी सिलाई ले सकते हैं। पहले फंदे को हमने उतारा, पीछे की साइड से हमने फंदे को आगे की साइड लाएंगे। उसके बाद देखिए हम, हम इसलिए लाते ताकि ये फिनिशिंग अच्छी आए आगे की साइड से। अब देखिए एक फंदे हम यहाँ से उठाएंगे और इसको बुनेंगे और यहाँ पे हमारा एक फंदा बढ़ जाएगा। ध्यान से देखिएगा, हमने यहाँ पे से एक फंदा उठा के फिर बनाया। आप चाहें तो एक फंदे में दो फंदे बना सकते हैं, लेकिन इससे क्या होता है कि हमारी जाली नहीं पड़ती है। बाकी के फंदे को उल्टा उल्टा बनाएंगे। पीछे की साइड से सभी फंदे को हम उल्टा उल्टा ही बना के कंप्लीट करेंगे। फंदा सिर्फ हमारा एक ही साइड बढ़ेगा। ये देखिए बाकी के फंदे को हमने उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट किया। अब देखिए हम पीछे की साइड आए हैं। पीछे की साइड भी हमने पहले फंदे को उतारना है, ऊन को पीछे की साइड से लाएंगे। ये देखिए सभी फंदे को हम उल्टा उल्टा बनाएंगे।
अभी तक हमारे यहाँ पे तेरह फंदे थे, एक फंदे बढ़ गए, अब हमारे चौदह फंदे हो गए। ऐसे ही जब टोटल हमारे चौबीस फंदे हो जाएंगे तब तक हम फंदे को बढ़ाते रहेंगे। सिर्फ आगे की साइड से एक तरफ से हमारे फंदे बढ़ते रहेंगे। फिर से देखिए, पहले फंदे को हमने उतार लेना है ऐसे पर्ल वाइज, उसके बाद ऊन को पीछे की साइड से लाके एक फंदे यहाँ पे बढ़ाएंगे। देखिए एक फंदा यहाँ पे, आप चाहें तो इसमें से भी मतलब एक उल्टा एक सीधा बना के एक फंदे का दो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से उठाएंगे तो जाली नहीं बनेगी। हमने एक फंदा फिर से बढ़ा लिया। बाकी के फंदे को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। तो पीछे की साइड से हमेशा सभी फंदे को हम उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट करेंगे। ऐसे ही हमने ये देखिए फ्रेंड्स, हमने एक एक फंदे एक साइड से बढ़ाते हुए टोटल हमारे यहाँ पे चौबीस फंदे हो गए, ठीक है। ये देखिए यहाँ से हमने फंदे बढ़ाए, तेरह फंदे स्टार्टिंग में लिया था, दस लाइन बनाई है, काउंट करके आप गिन लीजिएगा। उसके बाद हमने एक एक फंदे बढ़ाते हुए यहाँ पे चौबीस फंदे टोटल हमारे हो गए। अब हमने क्या करना है, जैसे एक एक फंदे हमने बढ़ाया है वैसे ही एक एक फंदे अब हमने घटाना है। उसी साइड से हमने फंदे भी घटाने हैं जिस साइड से हमने फंदे को बढ़ाया था। तो इसमें हम सबसे पहले क्या करेंगे, पहले फंदे को हमने उतार लेना है, ऊन को पीछे की साइड से लाएंगे। अब देखिए यहाँ पे दो फंदे का एक करेंगे हम, यहाँ पे दो फंदे का एक किया, बाकी के फंदे को हम उल्टा उल्टा बनाएंगे। जैसे हमने एक एक फंदे बढ़ाए थे फ्रेंड्स, वैसे ही एक एक फंदे हमने घटाने हैं। अब देखिए हम पीछे की साइड आ गए, पीछे की साइड से सभी फंदे को हमने उल्टा उल्टा बनाना है। पहले फंदे को उतारना है, दोनों साइड से हम फंदे को उतार के ही बनाएंगे। सॉरी, पीछे की साइड से उल्टा उल्टा बना के हमने कंप्लीट किया। आगे की साइड आए, आगे की साइड हमने फिर से दो का एक किया। अब ये हमने तब तक करना जब तक हमारे टोटल तेरह फंदे ना रह जाएं, क्योंकि स्टार्टिंग से हमारे तेरह फंदे थे, उसके बाद हमने नौ फंदे बढ़ाया आगे से नौ सलाइयों में, तो हमारे टोटल चौबीस फंदे हो गए थे। उसके बाद नौ फंदे हमने नौ सलाई में आगे की साइड से घटाना है। फिर से देखिए फ्रेंड्स, हमने एक एक फंदे बढ़ाते हुए फिर एक एक फंदे घटाते हुए हमने ये एक पट्टी बना ली है। अब हमने देखिए टोटल हमारे यहाँ पे तेरह फंदे बचे हैं। तो जैसे हमने स्टार्टिंग में दस लाइन बनाई थी वैसे हमने तेरह फंदे के दस लाइन इधर भी बना लेना है। ये देखिए बीच में हमने ये दस लाइन कंप्लीट कर लिया है। दस लाइन कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड्स फिर से हमने सेम उसी साइड, जिस साइड हमने पहले फंदे को बढ़ाया था सेम उसी साइड फिर से हमने फंदे को बढ़ाना है। एक एक फंदे जैसे मैंने अभी को बताया सेम वैसे ही आपने एक एक फंदे फिर से बढ़ाना है। फिर से बढ़ाते हुए हम उसके बाद फिर एक एक फंदे घटाएंगे। तो पहले फंदे को हमने ऐसे उतारा और यहाँ पे देखिए हम जिस साइड फंदे बढ़ाए रहेंगे उसी साइड हमने फिर से फंदे को बढ़ाना है। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा आप लोग। अब देखिए जिस साइड हमने बढ़ाया था उसी साइड हम फिर से दस दस लाइन का गैप करके, दस लाइन यानी बीस सिलाइयों बुना है हमने दोनों साइड से उल्टा उल्टा, तब दस लाइन बन के आएगी। यहाँ पे देखिए एक फंदे बढ़ गए, बाकी के फंदे को हम उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो हमने फिर से यहाँ पे नौ फंदे बढ़ा लेंगे, टोटल हो जाएगी हमारी चौबीस फंदे। फिर एक एक फंदे हम घटाएंगे। यहाँ पे हमारा थ्री प्लाई वूल है तो काफ़ी अच्छा भी बन जाता है साइज।
अब देखिए फ्रेंड्स, ये हमने पट्टी बना के तो कंप्लीट कर लिया। जैसे आप लोग को हम बताए थे स्टार्टिंग से हमने इसको तेरह फंदे से स्टार्ट किया था और फिर तेरह फंदे से स्टार्ट करते करते एक एक फंदे बढ़ाते हुए यहाँ पे हमारे टोटल जब चौबीस फंदे हो गए, फिर हमने यहाँ पे एक एक फंदे घटाते हुए, जैसे हमने एक एक फंदे बढ़ाया था वैसे ही एक एक फंदे घटाते हुए फिर हमारे यहाँ पे तेरह फंदे हुए। तेरह फंदे होने के बाद हमने यहाँ पे दस लाइन बुना है, बीच में हमने ये दस लाइन की गैपिंग की है। फिर एक एक फंदे बढ़ाते हुए चौबीस फंदे, फिर एक एक फंदे घटाते हुए यहाँ पे लास्ट में हमारे तेरह फंदे, और यहाँ पे हम देखिए फिर हमने यहाँ पे आठ सिलाई बनाई हुई है, सिर्फ आठ सिलाई। इधर दस सिलाई है और इधर आठ ही सिलाई मैंने बनाया है। आप लोग चाहें तो दस सिलाई भी रख सकते हैं, लेकिन ऊल ये थ्री प्लाई का है, थोड़ा मोटा लगा मुझे, तो इसलिए मैंने इसको देखिए इतना ही बनाया है फ्रेंड्स। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे फंदे उठाने हैं। तो यहाँ पे जब आप देखिए यहाँ पे हमारे चैन से दिखते हुए आ रहे हैं, इसी चैन में जितने भी हमारे चैन है सब चैन में एक एक फंदे, यानी जितनी हमारी लाइन है उतने हमारे फंदे उठेंगे।
तो देखिए हमने यहाँ पे सेकंड कलर मैं यहाँ पे ऑरेंज कलर लगाऊंगी। आप चाहें सेकंड कलर जो भी लगा सकते हैं, जो भी आपके पास हो फ्रेंड्स। अगर आपके, अगर आप लोग सिंगल कलर में बनाना चाहते हैं तो इसके ऊपर सेम इसी कलर से आप फंदे उठा सकते हैं। तो फंदे उठाने के लिए देखिए हम यहाँ पे नीडल लेंगे। आप चाहें तो सर्कुलर नीडल लें या आपके पास नॉर्मल नीडल है उसका भी यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए अब यहाँ से हम फंदे उठाते हैं। तो फंदे कैसे उठाएंगे, देखिए फ्रेंड्स हम यहाँ से एक एक फंदे उठाते हुए आ रहे हैं। आप यहाँ पे एक नॉट लगा लें यानी गांठ बांध लें या मैजिक लूप लेते हुए। देखिए फ्रेंड्स हम यहाँ पे सारे चैन में एक एक फंदे ऐसे लेंगे। देखिए इसमें ऐसे लिया, इसे हमने यहाँ पे, आप इसको नॉर्मल सिलाई से भी बना सकते हैं फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है। ये तो मैंने अभी लिया है तो इसका यूज करने के लिए कि मैं इसको मतलब कि ये सही चल रहा है कि नहीं, इसलिए मैं इसी पे बना रही हूँ। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है जो मैंने ऊन मंगाया है, मोती मंगाई हुई है, ये सब ऊन मैंने उन्हीं से मंगाया हुआ है दिल्ली से। और ये सर्कुलर नीडल भी काफ़ी अच्छे प्राइस में मिल गया। अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो कमेंट करें या मेरे नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, नीचे नंबर दिया गया है। तो देखिए एक एक करके हमने ये सभी चैन में ऐसे ही फंदे को उठाते जाएंगे। देखिए तो चलिए लास्ट तक हम फंदे उठा लेते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं।
देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे टोटल नब्बे फंदे उठाए हैं, ठीक है। अगर आप लोग और फंदे उठाना चाहते हैं तो यहाँ पे नाइन्टी फाइव कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे नब्बे फंदे टोटल उठाए हैं। और ये थ्री प्लाई की ऊल है तो थोड़ी मोटी है फ्रेंड्स, इसलिए मैंने यहाँ पे देखिए सिलाई भी चेंज कर दिया है। यहाँ पे हमने ये नौ नंबर की सिलाई यूज की है क्योंकि ये ऊल मोटी है। और यहाँ पे देखिए मैंने design कौन सा डाला हुआ है, ये design मैंने आप लोग को बहुत बार बताया है, लेकिन फिर भी चलिए हम यहाँ पे स्टार्टिंग से बता देते हैं कि ये design आपने बनाना कैसे है। तो इस design को बनाने के लिए सबसे पहले जैसे हम स्टार्टिंग से बताते हैं बनाते हैं वैसे ही आप लोग को बताएंगे फ्रेंड। तो पहले फंदे को आपने यहाँ पे बनाना है, स्टार्टिंग से ही आपने ऐसे बनाना है। एक फंदे को हमने बनाया, एक फंदे को उतार लिया, फिर एक फंदे को बुना उल्टा, एक फंदे को ऐसे उतार लिया, फिर देखिए एक फंदे को ऐसे बुन लिया, उतारा, एक फंदा बनाया, एक फंदा उतारा, एक फंदा बुना।
ये देखिए design की पहली रो यानी पहली सिलाई ये ऐसे ही कंप्लीट होगी। इस design को बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने फंदे का कोई इशू नहीं, जितना भी आप अपने प्रोजेक्ट में रखना चाहते हैं रख सकते हैं। यहाँ पे देखिए एक फंदा हम बुन रहे हैं और एक उतार रहे हैं। यहाँ पे हमने सिलाई देखिए ये सिंगल नॉर्मल सिलाई हम यूज कर रहे हैं। इसके पहले हमने सर्कुलर नीडल लिया था और यहाँ पे आप लोग को ताकि सही रहे कि आप दोनों सिलाई से यूज कर सकते हैं, इस cap को बना सकते हैं, क्योंकि वो जो सर्कुलर नीडल होती है वो सबके पास नहीं रहती है। ये वाली जो सिलाइयाँ होती हैं ये सबके पास होती हैं। तो यहाँ पे हम design की पहली सिलाई ऐसे रहेगी, एक फंदे हम उतारेंगे और एक बनाएंगे, एक फंदे हम उतारेंगे एक बनाएंगे फ्रेंड्स। और पीछे की साइड से हम सभी फंदे को उल्टा उल्टा बनाएंगे। तो चलिए इतना बना लेते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स उल्टे साइड से हम सभी फंदे को यहाँ पे उल्टा उल्टा बनाएंगे। तो चलिए ये पूरी रो बना लेते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स design की हम सेकेंड रो में आ गए, यानी दूसरी सिलाई में हम design के आए हैं। तो दूसरी सिलाई में हमने design को कैसे बनाना है, तो पहली देखिए सिलाई में हमने ये पहले फंदे को बनाया था, तो ये पता चल रहा है कि इसको हमने पहले फंदे में बुना था, ठीक है। तो इस फंदे को हम उतारेंगे और जो देखिए फ्रेंड्स हमने इसको पहले फंदे को उतार लिया, अब इसको बुनेंगे, फिर इसको हमने बुना था तो इसको उतार लेंगे। यानी पहले सिलाई में जिसको हमने बनाया था उसको दूसरी लाइन में हम उतारेंगे और जिसको उतारा था उसको बुनेंगे। बस इसको यही करना है। तो ये हमारी design कुछ ऐसे बन के आएगी। ये देखिए बहुत इजी design है फ्रेंड्स, मैंने आप लोग को कई बार बताया है। आप चाहें तो ये सिंपल सिंपल भी यहाँ पे धारियाँ डाल के आप बना सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे design बना रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पे धारी डाल के ऐसे सिंगल कलर के दोनों साइड से उल्टा उल्टा बनाकर यहाँ पे design बना सकते हैं। तो चलिए इसको हम पाँच से छः इंच लंबाई इसकी बना के फिर आप लोग को दिखाते हैं कि ऊपर हमने कैसे बनाना है। देखिए फ्रेंड्स इसको हमने यहाँ से आप देखिए इसको यहाँ से आप नापेंगे, यहाँ से, यहाँ से नहीं यहाँ से, तो ये साढ़े पाँच इंच आपका आना चाहिए, साढ़े पाँच या छः इंच तक ये लंबाई यहाँ से यहाँ की इसकी रहनी चाहिए। इसको हमने इतना बना लिया। अब आपने क्या करना है, यहाँ पे फंदे को हमने घटाना है। तो फंदे हम कैसे घटाएंगे, ये देखिए पहले फंदे को हमने ऐसे उतार लिया। अब यहाँ पे देखिए दो फंदे का हम एक करेंगे। अब यहाँ पे हम सीधा सीधा बनाएंगे कितना। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम पूरी सिलाई का ऐसे ही बनाएंगे, दो फंदे का एक करेंगे और सीधा सीधा बुनेंगे। ये देखिए दो फंदे को एक साथ बुनेंगे। ये देखिए ऐसे ही हमने ये पूरी रो दो फंदे का एक, ये देखिए तो पीछे वाले सभी फंदे को हम उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे। पीछे हमने फंदे को घटाना नहीं है। तो चलिए हम बनाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पीछे की साइड से हम सभी फंदे को उल्टा उल्टा बुनेंगे। ये देखिए पीछे की साइड से हमने ये फंदे को घटाना नहीं है, सिर्फ उल्टा उल्टा बना के फिर हम आगे की साइड आते हैं। देखिए फ्रेंड्स, फिर से हम आगे की साइड आ गए हैं। फिर से हमने ये पहले फंदे को ऐसे एज स्टिच उतार लेना है। उसके बाद यहाँ पे हम दो फंदे को एक साथ बुनेंगे। फिर देखिए यहाँ पे हमने ये दो फंदे को एक साथ बनाना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने ये फंदे घटा लिए दो बार। उसके बाद पीछे की साइड से हमने सभी फंदे को उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट किया। अब हम देखिए सुई में ये ऊन को डाल लिया और धागे को हमने बड़ा काट करना है, बड़ा काटना है। उसके बाद हमने ये देखिए अब इसमें से सभी फंदे को सुई में डालेंगे फ्रेंड्स। देखिए आपने आराम से सभी फंदे को, एक भी फंदे हमारे यहाँ पे छूटना नहीं चाहिए। अगर फंदा एक भी छूटेगा तो हमारी ये कैप खुल जाएगी। तो इसलिए आप लोग बहुत आराम से सभी फंदे को एक एक करके ऐसे देखिए।
ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें से एक एक फंदे हमने ऐसे ले लेना है। ये देखिए ऐसे। अब देखिए फ्रेंड्स, आप चाहें तो इस कलर का पॉम्पम बना के ऊपर लगा सकते हैं। मेरे पास एक पॉम्पम था रेडीमेड कैप का, तो ये ऐसे था, तो मैंने कहा इसी का यूज करती हूँ। ये भी ग्रे कलर में है, तो इसको मैं यहाँ पे टॉप पे लगाऊंगी फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, इसको हमने यहाँ पे दो से तीन बार खूब अच्छे से इसको टक कर दिया ताकि ये खुले ना, और यहाँ पे एकदम इसको मैंने लॉक कर दिया। अब इसको देखिए हमने ये बाकी की सिलाई उल्टा करना है, उल्टी तरफ से। इसको बस हमने टॉप पे लगाना था। तो ये देखिए हम ये उल्टी साइड से बाकी की सिलाई हम बराबर करके दोनों पार्ट का देखिए ऐसे करेंगे। ऐसे ही हम यहाँ तक पूरा सिल लेते हैं। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हम इस धागे से सिलेंगे, ग्रे कलर से इतना। चलिए सिल के फिर दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, उसकी सिलाई करने के बाद हमने इसको यहाँ पे सीधा कर लिया। तो देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है ये फ्लैप वाली, ईयर फ्लैप वाली कैप है। देखिए अब हमने क्या करना है, देखिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ से पट्टी बनाएंगे। उसके लिए देखिए आप चाहें तो सेम इसी कलर का पट्टी बनाएं या आप इस कलर का। तो मैं यहाँ पे ऑरेंज कलर की पट्टी बनाऊंगी। और यहाँ पे देखिए मैं सर्कुलर नीडल या आपके पास डबल पॉइंटेड नीडल हो उससे बना सकते हैं। ठीक है, जैसे जो गले बनाने वाले दोनों साइड से देखिए ऐसे नोक रहती है उससे भी बना सकते हैं या सर्कुलर नीडल से। तो चलिए यहाँ पे हम फंदे उठाना आप लोग को दिखाते हैं और कैसे बनाएंगे वो भी।
देखिए फ्रेंड्स, हमने एक साइड डोरी बना दी है, ये देखिए। तो इसे हम सर्कुलर नीडल से बनाएंगे। तो ये देखिए जैसे रेडीमेड जैसी गोलाई में डोरी बनती है। आप चाहें तो डबल पॉइंटेड नीडल से भी बना सकते हैं, जो गले वाली सिलाई होती है, ठीक है। तो चलिए इसको हम बनाते हैं। एक साइड में आप लोग को बना के दिखाऊंगी। मैंने यहाँ पे ये वायर वाला देखिए नीडल लिया हुआ है और ऑरेंज कलर से मैं यहाँ पे इसको डोरी बनाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए हम डोरी कहाँ पे बनाएंगे, ये जो तिकोना है देखिए ऐसे आपने इसको ऐसे फोल्ड करना है। तो ये जो तिकोने साइड पे है यहाँ पे हमने इस पे तीन फंदे उठाने हैं, देखिए इसी तिकोने में एकदम। तो देखिए पहले तो इसको हमने ऐसे निकाल लेना है और यहाँ पे हम नॉट लगाएंगे। देखिए ये देखिए यहाँ पे हमने एक नॉट लगा ली। नॉट लगाने के बाद फ्रेंड्स हम यहाँ पे देखिए ये दोनों ऐसे कर लेंगे ताकि ये भी अंदर आ जाए। एक, दो, तीन, ये देखिए तीन फंदे लिए। अब हम इसको बुनेंगे। तो यहाँ पे धागा हमारा इस साइड है तो इसको हम पलट के नहीं बुनेंगे, सिर्फ एक साइड से हम इसको बनाएंगे। तो इसको देखिए हमने, इसको देखिए फ्रेंड्स हमने एक साइड, फिर इसको हम इस साइड ले लेंगे। देखिए ऐसे खींच के, ये देखिए ये सिर्फ एक ही साइड से हम इसको बुनेंगे इन तीन फंदे को। देखिए सीधा बनाया हमने, एक, दो, तीन। अब देखिए फिर से हम इसको ऐसे, ये देखिए इस पे ले लिए, फिर हम इधर साइड से ही बुनेंगे। हम देखिए ऐसे नहीं कि पलट के पीछे से बुने फिर आगे से, ऐसे नहीं, सिर्फ हम आगे की साइड से ही बुन रहे हैं। देखिए इसकी हमने डोरी छः से सात इंच लंबी बनानी है। देखिए एक, दो, तीन। ये देखिए, फिर हम देखिए इसको ऐसे इस साइड ले लेंगे। ये देखिए, फिर से हमने एक, दो, तीन, ये देखिए, फिर से इसको हमने ऐसे किया और इस साइड हम इसको ले लेंगे। ये देखिए, फिर से हम इसको ऐसे इस साइड लाएंगे। ये देखिए, इस साइड हमने लिया। फिर से ऐसे ही फ्रेंड्स हमने ये छः से सात इंच, ये देखिए जैसे मैंने इसको इतना लंबा बनाया है, ऐसे ही आपने इसको भी बना लेना है। तो चलिए बना के फिर आप लोग को दिखाते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, हमने डोरी दोनों साइड से बना लिया और यहाँ पे देखिए मैंने ये देखिए मेरे पास ये मैंने बटन्स मंगाए थे रोज़ वाले, ब्लैक कलर में था, तो यहाँ पे मैंने ऐसे सौ पीस के लिए लगा दिया। इससे क्या बहुत ही प्यारा ये लुक आ रहा है, ऐसे बच्चों को फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। यहाँ पे मैंने पम पम लगाया, आप चाहें तो यहाँ पे भी पम पम दो बना के लगा सकते हैं। और देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है फ्रेंड्स, एकदम रेडीमेड लुक में। आप लोग यही कैप लेने जाएंगे, आप लोग को कॉस्टली मिलेगा, लेकिन आप लोग इसको घर पे भी बना सकते हैं। देखिए कितना खूबसूरत, कम से कम ऊन में। तो फ्रेंड्स वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.